हे एवरीवन, पिछले वीडियो में हमने JavaScript के अंदर ऑब्जेक्ट क्या होते हैं एंड उनके मेथड्स के बारे में देखा था, और आज के हमारी वीडियो का टॉपिक है conditional statement in JavaScript. ठीक है, तो इसके नाम से ही पता चलता कि हम जो कंडीशनल स्टेटमेंट होते हैं वो हमारे किसी कंडीशन को क्रिएट करने के लिए हम यूज करते हैं। ठीक है, कंडीशनल स्टेटमेंट हमारे होते हैं if else, if else ladder and nested if else. ठीक है, और उसके बाद हमारा एक और स्टेटमेंट होता है वो है स्विच केस स्टेटमेंट। ठीक है, तो उनको आज हम डीप में वन बाय वन देखेंगे। ठीक है, तो उसके लिए मैं सबसे पहले क्या करूँगा, अपने वी एस कोड के अंदर आऊँगा एंड यहाँ पे ट्यूट forty seven dot H T M L नाम से अपनी जो एच टी एम एल की फाइल है वो क्रिएट कर लूँगा एंड यहाँ पे एक्सक्लेमेशन मार्क का यूज करके जो एच टी एम एल की बॉयलर प्लेट कोड होती है वो लगा लेता हूँ। ठीक है, एंड यहाँ पे लिख लेता हूँ मैं conditional statement in JavaScript. ठीक है, और सबसे नीचे जो हमारा फर्स्ट टास्क है वो है स्क्रिप्ट टैग को इंक्लूड करना एंड उसके बाद इस स्क्रिप्ट टैग के अंदर हमारा जो टाइटल है वो लिखना ताकि मेरे को ये चीज़ें कंसोल में प्रिंट होकर दिखाई दे। ठीक है, तो यहाँ पे मैं गो लाइव पे क्लिक करके इस पेज को अपने ब्राउज़र के अंदर ओपन कर लूँगा एंड यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट आई या फिर राइट क्लिक करके जो इंस्पेक्ट होता है वहाँ पे जाके मैं इस कंसोल को ओपन कर लूँगा। ठीक है, तो यहाँ पे जो मैंने कंसोल के अंदर लिखा है conditional statement in JavaScript, ये मेरा लिख के यहाँ पे आ गया। ठीक है, तो इस स्क्रीन को मैं थोड़ी और बड़ी कर लेता हूँ और यहाँ पे आता हूँ अपने वी एस कोड के अंदर। ठीक है, तो हमारे कंडीशनल स्टेटमेंट के अंदर सबसे पहला होता है इफ़। इफ़ के अंदर हम क्या करते हैं, सबसे पहले मैं आपको सिंटैक्स दिखा देता हूँ। इफ़ जो स्टेटमेंट है उसका क्या सा स्टेटमेंट, सॉरी जो उसका सिंटैक्स है वो क्या होता है। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या लिखते हैं, इफ़ लिखते हैं, उसके बाद हम ब्रैकेट स्टार्ट करते हैं एंड क्लोज करते हैं। ठीक है, और उसके बाद हमारी यहाँ पे लिखी जाती है कंडीशन। ठीक है, और इसके बाद करली ब्रैकेट्स के अंदर जो भी हमारा कोड होता है वो हम लिखते हैं यहाँ पे कोड टू बी एग्जीक्यूटेड। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे लिख लिया। अब जो हमारा ये एक सिंटैक्स है इसका यूज करके हम इफ कंडीशन को यूज करेंगे। ठीक है, इफ कंडीशन को कैसे यूज करते हैं, सबसे पहले हमें उस कंडीशन को मैच करने के लिए कोई ना कोई वेरिएबल चाहिए, मतलब जिससे हम कोई वैल्यू मैच करेंगे। ठीक है, या फिर अगर वैल्यू मैच नहीं करनी है तो वैसे भी हम इसके अंदर कोई वैल्यू पास कर सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले देखो मैं क्या करता हूँ, मेरे को लिखना होगा इफ, उसके बाद मैं लिखता हूँ यहाँ पे जैसे twenty is greater than ten, अभी ये मैंने यहाँ पे जो ग्रेटर देन का साइन लगाया वो अगर आपको समझ ना आए तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अभी बस ये समझो जो हमारे डेली लाइफ में होता है कि क्या ट्वेंटी टेन से बड़ा है या नहीं है, तो इसका क्या आंसर है? जी हाँ, ये जो ट्वेंटी है वो टेन से बड़ा है, ठीक है। तो उस केस में क्या होगा, जो हमारा कोड है वो इफ़ का जो स्टेटमेंट है उसके अंदर चला जाएगा और यहाँ पे जो भी मैं प्रिंट करूँगा वो मेरा कंसोल लॉग के अंदर आ जाएगा, ठीक है। एंड यहाँ पे मैं लिखूंगा twenty is greater than ten, ठीक है। एंड सेव करके जैसे अपने ब्राउजर के अंदर आऊँगा तो यहाँ पे देखो इसने जो मैंने कंसोल लॉग के अंदर प्रिंट करवाया वो चीज़ यहाँ पे लिख के दे दी। लेकिन अगर मैं इसका करता हूँ रिवर्स, अगर यहाँ पे मैं करता हूँ टेन और इसको करता हूँ मैं ट्वेंटी, तो क्या हमारा ये इफ़ कंडीशन जो ये if statement है उसके अंदर जाएगा? नहीं, क्योंकि हमारा जो टेन है वो ट्वेंटी से बड़ा नहीं है। तो उस केस में इसको क्या चीज़ रिटर्न करेगा? फॉल्स यहाँ पे ये इसको रिटर्न करेगा और हमारा जो ये कोड है वो इस स्टेटमेंट के अंदर यहाँ पे नहीं जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो इसने जो हमारा कंसोल के अंदर मैंने प्रिंट करवाया वो चीज़ यहाँ पे प्रिंट करवा के नहीं दी, ठीक है। लेकिन अगर मैं करता हूँ यहाँ पे एल्स लिखता हूँ, ठीक है, if statement के अंदर तो वो नहीं गया, लेकिन उस केस में वो क्या करता है, एल्स वाले पार्ट के अंदर जाता है। अब एल्स में जो भी मेरा कोड होगा चाहे वो कुछ भी हो वो उसको बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे एग्जीक्यूट करके मेरे को दे देगा, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे मैं लिखता हूँ कंसोल डॉट लॉग एंड यहाँ पे मैं लिखता हूँ एल्स में आया, ठीक है। और जैसे ही अपने ब्राउज़र के अंदर आऊँगा तो यहाँ पे देखो ये लिख दिया एल्स में आया। लेकिन अगर इसने ये कंडीशन है वो इसके साथ मैच कर ले, मतलब इसने रिटर्न कर दिया ट्रू, मतलब जैसे मैं यहाँ पे करता हूँ ट्वेंटी और यहाँ पे मैं करता हूँ टेन, ठीक है। तो क्या ट्वेंटी टेन से बड़ा है, उससे ग्रेटर देन है? जी हाँ, वो ट्वेंटी है वो टेन से ग्रेटर देन है। तो उस केस में जस्ट वो if statement के अंदर जाएगा एंड एल्स के अंदर जो भी कोड है वो उस कोड को यहाँ पे एग्जीक्यूट नहीं करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो इसने क्या किया, ट्वेंटी is greater than ten, ठीक है। सो आई होप आपको जो if else है वो समझ आया होगा। उसके बाद आता हमारा एल्स if ladder, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ इफ़, सबसे पहले मैं इफ़ के लिए लिखता हूँ। इफ़ हमने जस्ट ऐसे देखा था कि अगर वो उसके अंदर जो कंडीशन है वो मीट करते हैं तो यहाँ पे जाता है, एल्स वो जो आगे का कोड है उसको वन बाय वन एग्जीक्यूट करता जाएगा, ठीक है। और उसके बाद हमारा आता है if else जो हमने यहाँ पे इस कोड को same as it is try किया था, ठीक है। तो मैं यहाँ पे करता हूँ इसको कंप्लीट विंडो एंड इसको यहाँ पे नीचे लेके आता हूँ अल्ट और एरो डाउन की का यूज करके, एंड एल्स वाला जो कोड है वो मैं यहाँ पे लगा लेता हूँ, ठीक है। तो हमने जो इफ स्टेटमेंट है वो देख लिया, इफ एल्स भी देख लिया। उसके बाद आता हमारा else if ladder. Else if ladder के अंदर हमारा क्या करता है, तो मैं पहले यहाँ पे लिख देता हूँ एल्स इफ लैडर, ठीक है। वो क्या करता है, सबसे पहले इफ स्टेटमेंट के अंदर जाता है। अगर वहाँ पे वो कंडीशन उसको मैच करती है तो वो उस स्टेटमेंट के अंदर जो भी हमारा कोड है वहाँ पे उसको वो एग्जीक्यूट कर लेता है, ठीक है। और अगर उसको वो वहाँ पे जो कंडीशन है वो मैच नहीं करता है तो वो उस केस में क्या करता है, एल्स इफ वाले पार्ट में जाता है, ठीक है। उसके बाद फिर अगर उसको नेक्स्ट में इफ कंडीशन मिली तो वहाँ पे जाता जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं कोड में लिख के बताता हूँ तो आपको सही से समझ आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, जैसे मैंने कर दिया if ten is greater than twenty, या फिर मैं करता हूँ ten is greater than five, twenty करता हूँ, ठीक है, क्योंकि ये इस केस में क्या करेगा, एल्स वाला पार्ट है वो एग्जीक्यूट करेगा, ठीक है। मैं यहाँ पे लॉग करवा लेता हूँ ten is greater than twenty, तो क्या ये इस स्टेटमेंट के अंदर जाएगा? नहीं, क्योंकि हमारा जो टेन है वो ग्रेटर देन ट्वेंटी नहीं है, ठीक है। उसके बाद अगर यहाँ पे होता एल्स तो वो उस एल्स वाले पार्ट में जंप कर लेता, लेकिन अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे लिखूँगा एल्स इफ और यहाँ पे फिर एक कंडीशन लगाऊंगा। अगर वो पहले स्टेटमेंट के अंदर नहीं गया तो मैं यहाँ पे एक और कंडीशन लगा लेता हूँ कि क्या मेरा फिफ्टीन है वो ट्वेंटी से बड़ा है, तो मैं यहाँ पे इस कोड को कंसोल के अंदर प्रिंट करवा लूँगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं करता हूँ कंसोल डॉट लॉग, तो क्या हमारा फिफ्टीन ट्वेंटी से बड़ा है? नहीं, हमारा जो फिफ्टीन है वो भी ट्वेंटी से बड़ा नहीं है, तो वो उस केस में भी जो हमारा ये कंसोल है उसको एग्जीक्यूट नहीं करेगा, ठीक है। उसके बाद भी अगर मैं लिखता हूँ एल्स और यहाँ पे मैं करता हूँ एल्स में आया, ठीक है। तो इसने सबसे पहले क्या किया, इफ इस कंडीशन को चेक किया, क्या ये कंडीशन इसको ट्रू रिटर्न करती है या फॉल्स रिटर्न करती है, ठीक है। तो इसने यहाँ पे इसको फॉल्स रिटर्न कर दिया, ठीक है। फॉल्स क्यों किया, क्योंकि हमारा जो टेन है वो ट्वेंटी से ग्रेटर देन नहीं है, ठीक है। उसके बाद इसने सेकंड जो ये स्टेटमेंट है हमारा इस पे जंप किया एंड यहाँ पे इसने कंडीशन चेक की कि क्या हमारा फिफ्टीन ट्वेंटी से बड़ा है या नहीं है, ठीक है। तो इस केस में भी इसने इसको फॉल्स ही रिटर्न किया, ठीक है।
उसके बाद ये नेक्स्ट गया, नेक्स्ट में इसने देखा कि यहाँ पे कोई इसने कंडीशन नहीं दी, अगर कंडीशन नहीं दी और यहाँ पे ये इस चीज़ को रिटर्न करता फॉल्स, तो जो भी हमारा कोड एल्स पार्ट के अंदर है वो इसको एग्जीक्यूट कर दे, ठीक है। तो इसके केस के अंदर हमारा क्या होगा, ये इस एल्स वाले कोड को एग्जीक्यूट कर देगा। तो यहाँ पे देखो इसके अंदर आया एल्स में आया, ठीक है। लेकिन अगर मैं यहाँ पे कर लेता हूँ थर्टी, ठीक है, एंड यहाँ पे है मेरा ट्वेंटी, तो इस केस में इसने इस कंडीशन को तो मैच नहीं किया, मतलब जो कंडीशन है वो सेटिस्फाई नहीं की, ठीक है। नेक्स्ट में आया तो यहाँ पे इसने इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर दिया, तो इस केस में क्या होगा, ये इस कोड को एग्जीक्यूट करके जंप कर देगा, जो इसका एल्स का पार्ट है उसको भी ये स्किप कर देगा, ठीक है। सेव करके अपने ब्राउजर के अंदर आएंगे तो यहाँ पे देखो इसने दिखाया 15 इज ग्रेटर देन 20, तो हमने कंसोल के अंदर गलत वैल्यू है वो प्रिंट करवा ली, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो क्या लिखा है, 30 इज ग्रेटर देन 20, ठीक है। तो I hope आपको ये समझ आया होगा। और अगर मैं एक और यहाँ पे कंडीशन चेक करता हूँ, देखो अब क्या होगा, मैंने यहाँ पे एक एल सी फोर लगाया और मैं यहाँ पे करता हूँ 50 इज ग्रेटर देन 20। पहले कमेंट में आप बताओ कि क्या हमारा 50 है वो 20 से ग्रेटर देन है या नहीं है, और उसके बाद ये लिखो कि हमारा कौन सा कोड है वो इस केस में एग्जीक्यूट होगा, ठीक है। सो अभी आपको नीचे कमेंट करना है। सो I hope आपने वीडियो को पॉज करके यहाँ पे कमेंट कर लिया होगा। और अभी देखना क्या होगा, अभी इसने क्या किया, फर्स्ट स्टेटमेंट है वो एग्जीक्यूट किया, लेकिन इस केस में तो हमारा जो 50 है वो भी 20 से ग्रेटर देन है, लेकिन इसने इसको एग्जीक्यूट नहीं किया क्योंकि इसकी जो कंडीशन है वो यहाँ पे सेटिस्फाई हो गई और इसको आगे मिला एल्स इफ, तो इसने आगे मूव नहीं किया, ठीक है। सो I hope आपको ये एल्स if ladder का जो कॉन्सेप्ट है वो समझ आया होगा, ठीक है। और उसके बाद आता हमारा स्विच केस स्टेटमेंट, ठीक है। स्विच केस स्टेटमेंट के अंदर मैं यहाँ पे सबसे पहले लिखता हूँ स्विच केस, ठीक है। स्विच केस हम कैसे लिखते हैं, सबसे पहले हम लिखते हैं स्विच, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हम जो हमारा कॉन्स्ट्रेंट होता है या फिर हमारी जो हम वैल्यू कह सकते हैं वो हम यहाँ पे पास करवाते हैं, ठीक है। उसको हम की भी बोल सकते हैं जो हमारी यहाँ से पास होगी, ठीक है। उसके बाद हम करली ब्रैकेट्स का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ की, और बाय the way हमारा जो वी एस कोड है वो भी I guess मेरे को सजेशन दे रहा है इसका। तो यहाँ पे देखो जैसे मैं करता हूँ स्विच, तो इसने स्विच स्टेटमेंट है वो मेरे को यहाँ पे जो बेसिक कोड है वो यहाँ पे इसने दे दिया। और जैसे मैं इसको क्लिक करता हूँ तो इसने देखो जो हमारा स्विच केस का बेसिक कोड होता है वो यहाँ पे जनरेट करके दे दिया, ठीक है। तो यहाँ पे देखो इसने क्या जो सिंटैक्स है वो दिया है। यहाँ पे इसने की पास करवाई, उसके बाद यहाँ पे इसने वैल्यू दी, उसके बाद ब्रेक, ब्रेक और कंटिन्यू भी हमारे JavaScript के अंदर पार्ट का पार्ट है, वो हम आगे के वीडियो में देखेंगे कि हम ब्रेक कब यूज करते हैं, कंटिन्यू कब यूज करते हैं, ठीक है। अभी के लिए बस इतना ही समझो कि अगर इसने इस वैल्यू को यहाँ पे मैच कर लिया तो वो क्या करेगा, ब्रेक करके इस लूप से बाहर निकल जाएगा और आगे का जो कोड है उसको वो एग्जीक्यूट करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो बेसिक स्विच केस का सिंटैक्स है वो यहाँ पे ऐसे आएगा। अब हम यहाँ पे कुछ प्रिंट करवा के देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, मान के चलो मैंने कर दिया एज इक्वल ट्वेंटी टू, ठीक है। और उसके बाद मैं यहाँ पे लिखता हूँ स्विच और यहाँ पे एज पास करवाता हूँ, ठीक है। एज के बाद हमारा यहाँ पे देखो क्या लिखते हैं हम, केस। केस के अंदर हमारी जो ये वैल्यू होती है, जो की होती है, वो पास करवाते हैं। यहाँ पे मैंने लिख दिया, सॉरी, यहाँ पे हम जो केस के बाद वो वैल्यू हम प्रोवाइड करवाते हैं जो हमें इस की के साथ मैच करनी होती है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो जैसे मैं करवाता हूँ ट्वेंटी, उसके बाद यहाँ पे मैं लगाऊंगा कोलन एंड यहाँ पे मैं करता हूँ कंसोल डॉट लॉग और यहाँ पे मैं करता हूँ एज इज ट्वेंटी, ठीक है। उसके बाद मैं यहाँ पे यूज करूँगा ब्रेक। उसके बाद हम एक और केस बनाएंगे, केस ट्वेंटी वन, एंड यहाँ पे मैं लिखता हूँ कंसोल डॉट लॉग और यहाँ पे मैं लिखता हूँ एज इज ट्वेंटी वन, ठीक है। सेमीकोलन लगाएंगे, उसके बाद हम ब्रेक लगाएंगे। ब्रेक को मैं हटा के भी दिखाऊंगा कि ब्रेक का हमारा क्या यूज है और अगर हम ब्रेक नहीं लगाते तो उसका क्या यूज है, ठीक है। उसके बाद है हमारा केस ट्वेंटी टू और यहाँ पे मैं लिखता हूँ कंसोल डॉट लॉग एंड यहाँ पे मैं लिखता हूँ एज इज ट्वेंटी टू, ठीक है। उसके बाद मैं यहाँ पे क्या लिखूँगा, ब्रेक, एंड इसको मैं कॉपी लाइन डाउन कर लेता हूँ एंड यहाँ पे कर लेता हूँ ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी थ्री, ठीक है। उसके बाद हमारा क्या है, डिफ़ॉल्ट, उसके अंदर मैं करवाऊँगा प्रिंट। अगर कोई कंडीशन यहाँ पे इसको मैच नहीं करेगी तो वो उस केस में क्या आएगा, इस डिफ़ॉल्ट वाले केस के अंदर आ जाएगा। और यहाँ पे मैं करवाता हूँ please provide a valid age, ठीक है। अब इस जो सिंटैक्स है उसका फ्लो देखेंगे, ठीक है। तो इस केस में यहाँ पे देखो ये क्या करेगा, मैं पहले बता देता हूँ। एज इज ट्वेंटी टू को प्रिंट करवाएगा एंड उसके बाद इस स्टेटमेंट को एग्जिट कर देगा, ठीक है। यहाँ पे देखो इसने क्या करवा, एज इज ट्वेंटी टू, ये हमारा जो थर्टी इज ग्रेटर देन ट्वेंटी ऊपर वाला कोड है वो चलने लग रहा है। तो इसको मैं कमेंट आउट कर लेता हूँ यहाँ से।
एंड अभी यहाँ पे देखो इसने क्या किया, एज इज़ 22। अब ये कैसे आया? अब ये ऐसे आया कि सबसे पहले हमने एक वेरिएबल क्रिएट किया, उसके अंदर एज हमने पास करवा दी 22, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आया एज, एज के अंदर इसने इस केस के साथ मैच किया कि क्या हमारी एज की जो वैल्यू है वो, सॉरी जो एज की है उसके अंदर जो वैल्यू है वो इसके साथ मैच करती है या नहीं। तो इसने चेक किया तो उसके साथ वो वैल्यू मैच नहीं की, ठीक है। तो वो चला गया नेक्स्ट केस के ऊपर। नेक्स्ट केस में इसके पास क्या वैल्यू थी, 21, 21 22 के साथ मैच करती है नहीं, तो उसने क्या किया, नेक्स्ट केस के अंदर इस वैल्यू को भेजा। यहाँ पे 22 और 22, हाँ यहाँ पे इसने वैल्यू को मैच कर लिया, मतलब ये सेम वैल्यू है। तो इसने क्या किया, इस केस के अंदर जो भी हमारा कोड लिखा हुआ वो सब ये यहाँ पे एग्जीक्यूट कर लेगा। तो यहाँ पे मैंने एक सिंपल कंसोल लॉग करवाया एज इज 22, ठीक है। और उसके बाद मैंने यहाँ पे यूज किया ब्रेक। ब्रेक मतलब अगर इसको कहीं पे कोई वैल्यू मिल जाती है तो ये उस स्टेटमेंट को एग्जिट कर दे और जो बाकी का कोड है वो उसको एग्जीक्यूट करे, ठीक है। लेकिन देखो यहाँ पे अगर मैं सबसे पहले मैं यहाँ पे करके दिखाता हूँ 30, मैंने यहाँ पे 30 वैल्यू वो पास करवाई और यहाँ पे किसी भी केस के अंदर उसने इस वैल्यू को मैच नहीं किया, तो उस केस में ये क्या करेगा, जो हमारा डिफ़ॉल्ट के अंदर कोड है उसको एग्जीक्यूट करेगा और यहाँ पे क्या प्रिंट करवाएगा, please provide a valid age. और यहाँ पे देखो हमारे कंसोल लॉग के अंदर लिख के आ गया please provide a valid age, ठीक है। लेकिन अगर मैं यहाँ पे कर लेता हूँ एज 22 और यहाँ से इस ब्रेक कोड है उसको कर देता हूँ कमेंट आउट, इस केस में ये क्या करेगा, जहाँ पे भी इसको वो वैल्यू मिल जाएगी, जैसे इस केस में इसको यहाँ पे 22 वैल्यू मिल गई और यहाँ पे इसको इस 22 के बाद कोई ब्रेक नहीं मिला, तो ये क्या करेगा, इसके बाद का जितना भी कोड है उसको ये वन बाय वन एग्जीक्यूट करता जाएगा। और यहाँ पे देखो इसको सबसे पहले क्या किया, ये वाला कोड यहाँ तक इसकी कोई भी वैल्यू मैच नहीं की, ठीक है। तो इसने यहाँ तक इस कोड को कुछ नहीं किया, लेकिन जैसे ही ये 22 पे गया इसकी वैल्यू मैच हो गई और इसके बाद इसको कहीं पे भी ब्रेक नहीं मिला, मतलब इसको कहीं पे जो वैल्यू मिल जाएगी उसके आगे का कोड एग्जीक्यूट करते जाना है जब तक इसको ब्रेक स्टेटमेंट नहीं मिलता, मतलब इसको ब्रेक नहीं लगते, ठीक है। तो इस केस में इसने क्या किया, 22 को मैच किया, इसने कहीं पे भी कोई भी ब्रेक नहीं लिया और ये वन बाई वन सभी जो कंसोल लॉग है या फिर हमारा जो भी कोड है उसको एग्जीक्यूट करता चला गया, ठीक है। सो आई होप आपको इस ब्रेक का यूज भी समझ आया होगा और हम केस जो स्विच केस है उसको कैसे यूज करते हैं वो भी समझ आया होगा और हमारी जो डिफ़ॉल्ट वैल्यू है वो कब एग्जीक्यूट होती है वो भी, ठीक है। सो आई होप आपको जो कंडीशनल स्टेटमेंट है वो समझ आए होंगे। इसका जो Source Code है वो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा।
और आई होप आपने इस complete web development playlist को भी एक्सेस कर लिया होगा, जिसके अंदर हम अभी आगे JavaScript कंप्लीट करने के बाद कुछ Projects क्रिएट करेंगे, देन उसके बाद हम बैकएंड की तरफ मूव करेंगे एंड फुल स्टैक के जो भी हमारे Projects हैं वो हम इस complete web development playlist के अंदर बिल्ड करेंगे, ठीक है। सो मैं मिलता हूं आपको जल्दी ही अगले वीडियो में, तब तक आप इस प्लेलिस्ट को यहां पे क्लिक करके सेव एंड यहां पे क्लिक करके इस प्लेलिस्ट को भी बुकमार्क कर लेना। एंड मैं मिलूंगा आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए कीप लर्निंग एंड बाय।